दिन दहाडे गला रेत कर युवक की हत्या से इलाके में संसनी चौनपुर बदलापुर खुर्द गाउं में बकरी चराने निकले युवक की मंगलवार को दिन दहाडे धारदार हत्यार से गला रेत कर निशन्स हत्या कर दी गई उसका शव शाम करीब साढ़े चार बजे घर से 600 मीटर दूर नाले के पास पाय जाने से संसनी फैल गई हत्या की वज़ा अभी साफ नहीं हो सकी थी अपर पुलिस अधिक्षक त्रिभुवन सिंग के नतित में पुलिस मामले की तहकिकात में चुटी है गाउ निवासी महमबत हारून का 19 वर्ष पुत्र कमरुजमा उर्फ निसार दो बहर में रोजाना की तरह घर से उत्तर 600 मीटर दूर नाले के पास पकरी चलाने गया था शाम करीब साढ़े चार बजे नाले के उपर आनके पेड की नीचे शौच करने गया कुछ क्रामीलों की नजर निसार के खून से लटपर शौप पर पड़ी तो उनके शोर मचाने पर सैक्रों की संख्या में क्रामील चुट गया निसार के गर्दन का आधा हिस्सा धार-दर हत्यार से रेता हुआ था इसके अलावा सिरहात व शरीर में अन्य कई जगा धार-दर हत्यार के खाओ थे खबर लगते ही सीओ चौप सिंग व प्रभारी निरक्षक पवन कुमार उपाध्याय भारी पुलिस बल के साथ मौके पर पहुँच गया हत्या का कारण पूरी तरह से साफ नहीं हो सका हाला कि हरून ने खाने में दी गई धरीर में आरोप लगाया है कि उसके बेटे की हत्या पुरानी रंजिश के चलते की गई है। लेकर छेत में तरा तरा के कयास लगाय सा रहे हैं। प्रयाग एक्स्टिस न्यूज के लिए अंकुर्यादव की खास रिपोर्ट।